Smelled का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Smelled का दो तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। एक तो जो स्मेल किया गया हो या जिसे स्मेल किया गया हो उसे हम एडजेक्टिव के रूप में Smelled कह सकते हैं। इसके अलावा Smelled जो है वो स्मेल का पास्ट टेंस और पास्ट पार्टिसिपल होता है, यानी कि स्मेल की ही सेकंड और थर्ड फॉर्म होती है Smelled. और स्मेल का अर्थ होता है सूंघना, गंध का अनुभव करना, पहचानना, गंध लेना, गंध देना, महकना, शंका करना या पता लगाना। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि कमरे में नमी की गंध आ रही थी तो आप कहेंगे the room smelled damp, the room smelled damp. या अगर आप ये कहना चाहें कि हवा से फलों की मीठी महक आ रही थी तो आप कहेंगे the air smelled sweetly of fruit, the air smelled sweetly of fruit. या अगर आप ये कहना चाहें कि उसके कपड़ों से काफ़ी दुर्गंध आ रही थी तो आप कहेंगे his clothes smelled pretty unpleasant, his clothes smelled pretty unpleasant.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।